कदारनाथ और बद्रीनाथ को लेकर जहां 19 नवंबर को बंद हो जाएंगे बद्रीनाथ के कपाट तो वही कदारनाथ के कपाट पर जाएंगे तो है 16 नमंबर को के दानात के कपाट बंद होंगे सुभए 8 बच कर 30 मिनट पर महिश्वर जी के कपाट बंद होने की तिकी तै कर दे गई है महिश्वर जी कपाट 19 नमंबर को सुभए 7 बचे बंद होंगे आपको बदा दे कि कालीन जब शुरू होता है तो जुरान कपाटों को बंद कर दिया जाता है क्योंकि भारी भारी वहां पर होती है और ऐसे में जो भगवान का स्थान है दूसरी जगे पर स्थाफित कर दिया जाता है शिप्ट कर दिया जाता है और ऐसे लिए तारी अब सामने आ गई है 19 नमंबर को जहां बद्रीनाद धांकी का पाट बंद होंगे तो वही 16 नमंबर को देदानाद धांकी का पार्ट बंद कर दे जाएंगे तो तितियों को देखकर ही यह तारीख अब तै हुई है तो शीकालीम के दौरान पहाडों में के दानाद धांकी का पार्ट और साथी बद्रीनाद धांकी का पार्ट जो है बंद कर दिया जाते हैं और फिर स्थान दूसरी तरफ कर दिया चाता है जैसा कि कि दार बाबा की जो डोली है वो उसकी मट में स्थापत कर दी जाती है ग्रीश मुकालीन तक वो वही परहती है और फिर जब ग्रीश मुकालीन में कपार्ट दोबारा किदार नाधान के खुलते हैं तो फिर उन्हें वहाँ पर दोबारा स्थापत किया जाता है लेकिन इस दुरान दूनों ही जबो पर पूजा अर्चना का जो कारक्रम है वलगाता जारी रहता है तो महिश्वर जी की कपाथ बंध होनी की दिधी भी तैह हो गई है उन्हें सवंब्र को सुबह साथ बजे महिश्वर जी की कपाथ बंध होनी